एक किंग जो गे है अपनी वाइफ के साथ अपने फ्रेंड को सोने के लिए कहता है ये सब कॉम्लिकेट हो गया क्योंकि एक किंग अपने फ्रेंड से प्यार करता था और इसके बाद लव, बिट्रेयल और रिवेंज इसके एक टेल स्टार्ट होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको अफ्रोजन फ्लावर ए 2008 की एक कोरियन रोमेंटिक ड्रामा मूवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ अगर आपको वीडिया अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा अब बिना कैसी तरी के स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हमें बताया जाता है कि एक किंग छोटे लड़के को ट्रेंड करता था ये बड़े होकर हमेशे उसे गाड़ करते थे ये उसके लिए कुछ भी कर सकते है किंग का बच्पन में एक फ्रेंड बना जिसका नाम था हॉंग हॉंग को उसने ट्रेंड किया इन दोनों में अच्छी फ्रेंडशिप बनी ये एक साथ म्यूजिक बचा दे थे सब कुछ चीजे एक साथ कर दे थे अब इसके बाद ये दोरों बड़े हो चुके हैं इनके बैलेस का एक आदमी एक सर्वंट से बहुत प्यार करता था और उसे लेकर यहाँ से दूर भाग रहा था हॉंग उसका पीछा करता है फिर से बैलेस में लेकर आया किंग से धूगा करने की सजा डारेक्ली मोथ है जो भाग गया था ये हॉंग का फ्रेंड है हॉंग ने किंग से कहा इपलीज उसे इस तरह के से कोई भी पनिश्मेंट मत देना किंग ये था और हॉंग से प्यार करता है इसी वज़े से उसका सब कुछ कहना मान लेता है पैलेस में आकर हॉंग ने डिकलेर किया क्या हमारे फ्रेंड को कोई भी मारेगा नहीं यहाब और उसका दूसरा फ्रेंड जिसका नामे नो तक इसे इसे प्रॉल्म होती है वो गहता है सजा सजा होती है किंग के कानों में खुसपुस करकर उसके डिसीजन बदलना बन कर दो उस पर बहुत ही गुस्ता था किंग और हॉंग जब अकेले थे तो किंग हॉंग से बुच्छता है तुम भी तो बहुत सालों से मेरे साथ हो क्या अगर तुमें ओपरजिनेटी मिलती तुम भी किसी के साथ भाग जाते है होंग कहता है ऐसा कभी भी नहीं होका इसके बाद किंग से मिलने के लिए क्वीन आई वो कहते हैं एमपरर यहाँ पर आने वाला है यानि कि किंग के ऊपर किसी और का राज है एमपरर आने पर क्वेशन करेगा कि किंग को अब तक कोई भी सन नहीं अगर ऐसा हुआ तो किंग को बदल दिया जाएगा इस प्रॉल्म को सौल करने के लिए किंग के बास अब तक कोई भी ओप्षन नहीं है क्वीन जब बाहर आई तो हंग से बात करती है कहती है जादा किंग के करीब मद रहा करो तुम बर भी लोग शक ले सकते है क्वीन को किंग और हॉंग के बारे में सब कुछ पता था अगली दिन किंग और क्वीन ये बाहर घुमने के लिए आए होए थे वो जब क्वीन से फर्स टाइम मिला था तो उसने क्वीन को बहुत ही ब्यूटिफुल सा निकलेज दिया था वो आज भी पहन रही है किंग को ए बहुत अच्हा लगता था वो गयता है तुमने मेरे लिए गाना गाया था आज भी गाना गाँ क्वीन भी ब्यूटिफुल सा सिंग करती है तब इन पर हमला हो गया इस हमले में हॉंग क्वीन को प्रोटेक करता है पर किंग इंज Óर हो गया इनका सेनापती हौंग पर बहुत ज़ादा गुस्ता हो गया गयता है तुम्हारा जॉब है किंग को प्रोटेक करना किंग जखमी हालत में था पर फिर भी कहता है कि हौंग ने होता तो मेरी डेध हो जाती है हौंग को बहुत पुरा लगा हौंग ने इस इंसिटन को इन्वेस्टिगेट किया उसे पता चला कि उसके बैलेस के कुछ लोग इसके पीछे थे और वो बहुत ज़ादा पावरफूल है क्योंकि वो डारेक्ली एमपरर के लिए काम करते है इन सब का मिलकर किंग बदलने का प्लान है जब तक हौंग 100% शुर नहीं तब तक कुछ भी कर नहीं सकता इसके बाद एमपरर आया किंग को कोई बे बेटा नहीं तो किसी और को किंग करने वाले थे पर कुईन कहती है अब तक किंग यंग है ने कभी भी बेटा हो सकता है राद में इसी इशो को लेकर कुईन किंग के पास आये थी वह गयती है हम प्रिटेंड करेंगे कि एक साथ सोय थे किंग कहता है हमारे पास और एक आप्शन है वो हौंग पर ट्रस करता है और हौंग क्वीन के साथ इंटिमेट हो सकता है अगली राद सब अरेंजमेंट किया गया हौंग ने क्वीन के साथ इंटिमेट होने के कोशिश की पर वो बात कर नहीं पाया अगली दिन ये बात किंग को बता देता है किंग कहता है तुमारे पास और दो जान से अब सही से करना हौंग ने पुछा कि आपने मुझे क्यों जोस किया किंग कहता है तुम से अच्छा और कोई हो नहीं सकता रात में जाकर फिर वो क्वीन के साथ इंटिमेट हो जाता है किंग इन्हें इंटिमेट होता देख रहा था अगली दिन किंग ने हौंग से पुछा किसी लड़की के साथ होना कैसा था हौंग कहता है मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कंप्लीट कर रहा था ये सब वेर्ड है तो उसने कहा कि आप पर जो हमला हुआ था उसे इन्वेस्टिकेशन करने के लिए मैं कहीं दूर जा रहा हूँ हौंग ने अपने आपको डिस्टैक करने की कोशिश्टों की वो उससे क्वीन की याद आ रही थी और रात में सो भी नहीं पाता बहुत दिन हो चुके पर फिर भी वो वापस नहीं आया किंग उसके लिए वरीड था तो अपने कुछ आदमियों को भेज देता है जो भी अटैक हुआ उसमें क्वीन का नेकलेस टूट गया था उसी तरीकी का नेकलेस हौंग ने इस टाउन में देखा तो क्वीन के लिए बाई कर लेता है किंग के आदमियों से फिर से घर ले जाने के लिए पर फिर विए रेडी नहीं था राट ने उसे पता चला कि क्वीन की तबियत जरा खराब है वो फिर तुरंट पैलेस आज आता है किंग क्वीन को देखने के लिए गया था वो कहता है क्या तुम प्रेगनन्ट हो क्वीन कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं वो सिर्व जरा बिमार थी किंग जब भी बिमार बढ़ता था तो हॉंग उसे इस स्पेशल ड्रिंग देता है किंग ने अपने लोगों से कहा कि वही ड्रिंग क्वीन को दीजिए वो गहते है हॉंग ने सुबाए क्वीन को दिया था किंग सप्राइस्ट हो गया कि हॉंग उसके पीछे क्वीन से मिल रहा है रात में हॉंग से बात करता है कहता है तुम्हारा ड्रिंग लेकर क्वीन के पास जाओ हॉंग ने उसे सच बताया नहीं वो कहता है कि रॉयल सर्वंट ये सब कुछ सही से कर लेंगे अगले दिन किंग ने क्वीन और हॉंग को बुलाया कहता है क्वीन की तबियत लास्ट टाइम बहुत ही बिगट गई थी अब थोड़े टाइम तक इन दोनों को गैब देना है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि क्वीन और हॉंग में अट्रेक्शन हो चुका था उसे मिलने के लिए गया उसने जो नेकलेस लाया है उसे दे देता है रात में किंग को बेटा हो इसके लिए पैलेस में एक बड़ा सा फिस्ट था क्वीन की दासी आकर हॉंग से बात करती है लैबरेरी में हॉंग को क्वीन से मिलना है ये दोनों मिले और वही इंटिमेट हो गए क्विन ने हॉंग को एक हैंकर जीप दिया कहा किसे हमेशा अपने पास रखना अगली दिने फिर से उसी यही मिलने वाली है क्विन को बदा जला कि उस पर जिसने हमला किया था उसका है मिनिस्टर है तो आज रात उस पर नज़र रखने के लिए हॉंग को भीज दिया जाता है हॉंग को एक्चुल में क्विन से मिलना था पर वो आज रात मिलनी पाया अगली दिन क्विन का ब्रदर यहां आया है वो कुछ दिनों के लिए Queen को अपने घर लेकर जाना चाहता था King भी कहता है इसका अच्छे से खैल रखना King के पास एक बहुत ये अच्छा सा होर्स आया ये होर्स वो Hong को गिफ्ट देने वाला था वो Hong का गारडन में आने के लिए वेट करता है पर Hong अब Queen के पास था वो उसके साथ इंटिमेट हो रहा था King ने उसका बहुत वेट किया रात हो गी पर फिर भी Hong वापस नहीं आया अब Queen थोड़ी दिनों के लिए बाहर जाएगी तो ये मिल नहीं पाएंगे तो उसने Hong को ड्रिंक ओफर किया वो कहती है तुम हमेशा King के साथ रहते थे मैं बहुत ही जेलस हो जाती थी Queen ने Hong के लिए इस special rice cake भी बनवाय हुआ है ये दोनों आज बहुत ही sad थे एक दुसरे को like तो करते पर कभी भी एक साथ हो नहीं सकते रात में Hong बहुत ही late वापस आया तो King उसे पुछता है तुम कर कह रहे थे Hong ने कहा कि मैं लैबरी में था battle के बारे में एक book पढ़ रहा था King ने इस book के बारे में सब कुछ detail पूछे पर Hong ready था उसने सब कुछ सही सही बता दिया King कहता है अगर तुम्हें battle के बारे में इतना सब कुछ पता है तो मुझसे लड़ो मुझे King की तरह मत समझना सही से लड़ना फिर ये दोनों sword fight करते है इसमें Hong King पर war कर नहीं पाया King कहता है तलवार जलाने में soul लगती है कोई technique नहीं उसे समझ गया था कि उस पर cheat कर रहा है उसे loyalty दिखाने के लिए कहता है Nixon में हम देखते है palace के कुछ लोग जो King की खेलाफ है इनकी meeting जल रही थी इन्होंने decide कि King को overthrown करने के बाद वो Queen के brother को King बनाएंगे इस meeting में Queen का brother भी था King को already इस सब लोगों के बारे में पता है पर Queen के brother के बारे में पता नहीं था वो Hong को भेशता है और minister लोगों पर ये हमला करते है इनसे सब कुछ पूछा गया तो इन्हें Queen के brother के बारे में पता चला King इस वाद से बहुत ही गुस्सा हो जाता है कहता है palace में एक फिज़ दो जो भी traitor है इन सब को बुलाएंगे और वहाँ मार डालेंगे सिर्ख Queen का brother यहाँ नहीं होगा उसे जाकर उसके घर में मारेंगे ब्रदर को मारने का order ये Hong को दिया गया Hong बेचारा बहुत ही टेंशन में था वी Queen के brother को कैसे मार सकता है palace में fist हुआ और King ने सब लोगों को मार डाला Hong Queen के ब्रदर के बास दो गया पर उसने उसे छोड़ दिया कहा कि हमेशा के लिए यहाँ से दूर चले जाओ King स्मार्ट है उसने अल्रेडी अपने लोगों को बता दिया था कि अगर Hong ने ऐसा कुछ किया तो वो जाकर Queen के ब्रदर को मार डालेंगे वो King को दिखाने के लिए टारेक लिए उसका सर ही निकाल लाते है Queen घर पर वापस आ गयी थी रात में वो और Hong फिर से मिले उससे बुछती है क्या तुमने मेरे ब्रदर को मार डाला Hong कहता है मैंने उसे जाने दिया नेक्स डे King ने फिर से Hong और Queen को बुला हुआ था वो गहता है अब हम फिर से intimate होना start करेंगे पर इस बार Hong Queen के साथ intimate नहीं होगा किसी और को भेजेगा Queen इससे अपसे ठोके वो गहती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो यह मेरा आपमान है King कहता है कि तुम दोनों को पता नहीं कि मैंने decision क्यों लिया है यानि कि उसने उन्हें बता दिया कि उसे सब कुछ पता है राद में Queen ने Hong को बुला है कहती है हम यहाँ से भाग चलते हम कहीं भी रह सकते Hong ने जो भी किया था इसको उसे पच्टाओ हुआ वो कहता है अब से मैं सिर्फ King के साथ ही रहूँगा वो King के पास है उसे apologize करता है कहता है कि मैं death deserve करता हूँ मैंने जो भी किया यह बहुत ही गलत था अगर आपको लगे तुम मुझे मार डाली है King कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है हॉंग अपने घुटनों पर ही उसी गार्डन में बैठा रहा इसे ही एक दो दिन गुजर गए King फिर हॉंग को बुला कर कहता है इजाओ और बॉर्डर पर सवर करो जब तुम वापस आओगे तब हम देखेंगे हॉंग के रिजेक्शन के बाद क्विन बहुत ज़्यादा अपसेट थी उसने विरिस्ट कार कर सुसाइड करने की खूशिश की अब इस सब चीजों को थोड़े दिन कुजर चुके है King और हॉंग फिर से बहले की तरह फ्रेंड बने है एक दिन हॉंग को Queen ने फिर से मिलने के लिए बुला है कहा कि सिर्फ एक बार मिलने के लिए आजाओ हॉंग किंग के साथ ही सो रहा था रात में उठकर चला जाता है Queen उसे कहती है कि मैं pregnant हो अगर किसी को भी पता चला तो King उसे मार डालेगा हॉंग कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा वो इस चायल को वेलकम करेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा वो वहाँ से जा रहा था पर Queen रोग कर उसे गले लगा लेती है ये दोनों फिर इंटिमेट होने लग गए King ने नुटिस किया कि हॉंग उसके पास नहीं तो उसे ढूनने के लिए लेबरेजी में आ जाता है इन दोनों को उसने इंटिमेट होता देख लिया King बहुत ही गुस्सा हो गया वोंग से गता है तुमने मुझसे कहा था ये सब कुछ फिर से नहीं होगा क्विन कहती कि सब कुछ मेरी गलती है मैंने उसे सिड्यूस किया था हॉंग ने कहा कि ऐसा नहीं मैं उसे प्यार करने लग गया हूँ इसलिए सब कुछ हुआ प्यार के बारे में सुनकर King और भी जादा गुस्सा हो जाता है उसने हॉंग के प्राइवेट पार्ट को कट कर देने का ओर्डर दिया बाद में King को Queen की Pregnancy के बारे में पता चला वो अपने आदमी से बुछता है कि ये बात किसी को भी पता ना चले वो बेटा मेरा हो इसके लिए क्या करना चाहिए अब जिसको भी पता है इस सब को एमार डालेंगे King Hong को मार नहीं सकता तो रात में उसे मिलने के लिए आया वो से कहता है जैसे चीज़े पहले थी वैसे सब कुछ हो सकता है अगर तुम फिर से मेरे पास वापस आ जाओ और Hong ने इसके बार में कुछ भी नहीं कहा Queen को जब पता चला कि King उसके चायल को accept करेगा तो उसे पता है इस सब लोग मारे जाएंगे वो अपने सिपाईयों को order देती है कि जाओ और Hong को बचा कर यहां से दूर लेकर जाओ वो लोग Hong को बचाने के लिए गए Hong कहता है Queen कहा है उन लोगों ने कहा Queen भी आगे चली गई है Hong फिर इसके लिए मान जाता है घर से बहुत दूर जाने के बाद उसे पता चला Queen ने सिर्फ उसे सेफ करने के लिए जूट कहा था King को पता चला कि Queen ने सब कुछ किया है तुसे बुला लेता है उसने कहा कि अगर तुमने मुझे बताया नहीं कि Hong कहा है तो बहुत बुरा होगा Queen कहती कि मुझे मार डालो पर फिर भी मैं तुमें नहीं बताऊंगी King कहता है कि इतनी आसानी से नहीं मैं बदला लूँगा तुमारे बेटे को एक ट्रेटर के बेटे के तरह बढ़ा करूँगा तुम हमेशा दडबती रहोगी Queen फिर भी कुछ भी नहीं बताती Hong से रहा नहीं जाता वो Queen को लेने के लिए पैलेस में आ रहा था Queen के लोग कहते है तुम उसे अब satisfy कर नहीं सकते जाकर क्या फायदा फिर भी Hong वहाँ से निकल गया King के आदमियों ने इनकी जगे को ढोन लिया था इस सब लोगों को मार डालते Hong आगे चला गया तो बच जाता है बाद में Hong ने रेलाइस किया कि अगर ओ फिर से पैलेस में गया तो सब कुछ चीज़े सिर्फ कॉंपलिकेट करेगा वो आपस आया पर देखा King के आदमियों ने Queen के सब लोग को मार डाला था अब उसे लगा Queen को बचाना पड़ेगा वो वहाँ सेफ नहीं वो उसे बचाने के लिए जल्दी से निकल बढ़ता है Queen के साथ मेलकर Hong को बचाने के लिए पैलेस के जिन भी लोगों ने हेल्प की थी King ने उन सब लोगों को मार डाला उनके सब ये पैलेस के सामने लटका दिये Hong का फ्रेंड भी इसमें था ये सब देखकर Hong बहुत रोता है रात में Hong पैलेस में खुझ गया उसे जिसने भी रेजिस्ट के उन सब को मार डालता है Finally King के बास आ गया उसने का तुमारी स्वार्ड उठाओ मैं तुम्हें फाइटिंग का चांस देना चाता हू ये दोनों फिर बहुत फाइट करते है King गहता है क्या तुम्हें सचूश में लगता है तुम्हें हरा सकते हो Hong ने का कि मेरे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं King पूछता है क्या प्यार इतना ज़्यादा इंपोर्टन था Hong ने का तुम्हारी वज़े से मुझे प्यार हुआ मैं बहुत ग्रेटफुल हू ये दोनों बहुत लड़े King ने Hong को इंजोर कर दिया था King उसे फिरस एक चांस देता है कहता है अपनी तलवार नीचे फिक दो मैं दुम्हें जीने दूँगा Hong इसके लिए नहीं मानता इस फाइट में ये दोनों एक दुसरे को मार डालते है मरते मरते King ने पूछा क्या कभी तुमने उसे प्यार किया था Hong कहता है कि कभी नहीं Hong अभी भी थोड़ा सा जिन्दा है King के आदमी उसे मार डालते है इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है King ने अपने राज को बढ़ाने के लिए एक गलत रस्ता चूस किया जो उसे सही लग रहा था Hong ने भी रियलाइज नहीं किया पर उसे Queen से प्यार हो गया उसी के लिए final उसे जान दीनी पड़ी King भी Hong से बहुत प्यार करता था पर हमेशा उसे बिट्रेल ही मिला ये ट्रैजिक टेल एक अदम हो जाती है अगर आपको वीडियो अचल लगा तो प्लीज इसे लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लिकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमीवी के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये